नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनसीईआरटी के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर सात के ज़रिए। इसके अलावा तमाम माध्यम हैं जिनके ज़रिए आप सभी हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 12 बजे का समय हो चुका है आपकी घड़ी पर, 12 से साढ़े बारह हम लेकर आते हैं एक खास कार्यक्रम आप सभी के लिए। समावेशी कक्षा का हमारा ये कार्यक्रम ले होता है जिसका नाम है Teaching Learning Interventions for Inclusive Classroom, where we try to raise awareness about inclusive classroom setup. यानी समावेशी कक्षा के प्रति जागरूकता बढ़ाने की कोशिश करते हैं। बहुत से टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स हमारे एक्सपर्ट्स आपके लिए लेकर आते हैं ताकि ये सत्र आपके लिए सुगम्य बने और आसानी से हमारे सभी दर्शक, सभी बच्चे इन विषयों को समझ पाएँ। तो आपको बता देते हैं कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए आज सोशल साइंस का ये सत्र रहेगा। तो सामाजिक विज्ञान के इस सत्र में आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पढ़ेंगे। आज हम बात करेंगे the making of regional cultures के बारे में, यानी क्षेत्रीय संस्कृतियाँ। इनके बारे में जानकारी साझा करने के लिए हमारे साथ हमारे मेहमान उपस्थित हैं, उनसे आपका परिचय कराते हैं। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं मिस मंजू मैम और मैम स्पेशल एजुकेशन टीचर हैं National Association for the Blind Delhi से। तो मंजू तिलारा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
और जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा ये खास सत्र रहता है, हमारे साथ हमारी साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर सावरी रोहिला जी भी मौजूद हैं। नमस्कार, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और दर्शकों, इस पूरे सत्र के अंतर्गत कोई भी ऐसे सवाल हैं जो आपके जहन में आते हैं, कोई भी जानकारी आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं, बेझिझक आप हमें कॉल कर सकते हैं इस कॉन्टैक्ट नंबर पर। ये नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, eight eight zero zero four four zero five five nine. इसके अलावा आप सभी हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं इस ईमेल आईडी के ज़रिए। कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए हमारी आधिकारिक ईमेल आईडी आपकी स्क्रीन पर है dth.class7@ciet.nic.in। तो चलिए अपने कार्यक्रम के यहाँ पर शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले मैम, क्योंकि आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पढ़ रहे हैं, क्षेत्रीय संस्कृतियाँ, तो ये क्या होता है, रीजनल कल्चर क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा और बताएं। आज हम क्या पढ़ेंगे?
बिल्कुल।
जैसे कि आपने बताया कि ये पार्ट जो ये चैप्टर है <clears throat> क्षेत्रीय संस्कृतियाँ, तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है हमारे बच्चों को कि क्षेत्रीय संस्कृतियाँ होती क्या हैं, ठीक है?
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो संस्कृति जो किसी क्षेत्र या क्षेत्र विशेष से संबंधित होती है, हाँ, वो जो क्षेत्रीय संस्कृतियाँ कहलाती है।
कोई खास बात होती है उस जगह की।
अब क्षेत्रीय संस्कृतियों के कुछ गुण होते हैं, यानी कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे वहाँ की भाषा, उस क्षेत्र की भाषा, उस क्षेत्र के रीति रिवाज, है ना, पहनावा, खान पान, है ना, या वहाँ के डांसेस या म्यूज़िक, संगीत, नृत्य, हाँ बिल्कुल, या फिर वहाँ का कुछ आर्ट, कला, है ना, या फिर टेम्पल्स लगा लीजिए।
हम्म। हम्म बिल्कुल बिल्कुल। पहनावा। हम्म। जी। लोक नृत्य और लोकगीत। हम्म बिल्कुल।
तो ये सारे कल्चर्स होते हैं उस क्षेत्र विशेष के, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं अगर कोई व्यक्ति, मतलब मेन जैसे ये तो ही बहुत सारी विशेषताएं, लेकिन अगर किसी क्षेत्र को डिस्क्राइब करना है तो उसको भी सबसे पहली बात जो आती है उस क्षेत्र की भाषा आती है।
हम्म।
अगर मैं आपसे कहूँ कि आप पंजाबी हो, ठीक है, आई थिंक पंजाबी ही हो, है ना, तो आप कहाँ से रिलेट करेंगे कोई?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम अक्सर, वैसे मैं तो हरियाणा से हूँ, लेकिन लोग कहेंगे कि पंजाब से हूँ।
हम्म। पंजाब से, बिल्कुल। <laughs> ऐसे ही अगर हम बोलें कि उड़ीसा का जो व्यक्ति है वो कौन सी भाषा बोलेगा?
हम्म। हम सभी जानते हैं उड़िया,
उड़िया, है ना। वैसे ही तमिलनाडु का अगर कोई व्यक्ति है तो वो तमिल भाषा बोलेगा।
तमिल।
कहने का अर्थ यह है जो हम भाषा से ही पता लगा सकते हैं कि वो किस क्षेत्र को बिलोंग करता है, है ना, वो कौन सी संस्कृति है।
जी।
इसी तरह से अगर हम खान पान की बात करें, अगर मैं आपको बोलूँ इडली सांभर,
हम्म। तो मुझे साउथ इंडिया याद आ जाएगा।
बिल्कुल। इसी तरह से पंजाब का जो मुख्य खाना है <laughs> है ना, ऐसे बंगाल का भी अपना खाना है।
तो मैं मक्की की रोटी और सरसों का साग कहूँगी।
तो जिस क्षेत्र में जिस चीज़ की उपज सबसे ज़्यादा होती है वो उस क्षेत्र का मेन संस्कृति के लिए खाना पीना हो जाता है, हिस्सा बन जाता है।
बिल्कुल। उसी संस्कृति का हिस्सा बन जाता है। हम्म।
तो खान पान भी उस क्षेत्र की जो कल्चर उसको शो करता है, ठीक है। इसी तरह से पहनावे की बात हम करें तो पहनावा भी हर क्षेत्र का अलग अलग होता है।
बिल्कुल। अलग अलग होता है।
दिल्ली में हालांकि मिक्स कल्चर है क्योंकि अलग अलग क्षेत्रों से लोग आए हुए हैं, तो यहाँ तो हमें सब कल्चर एक साथ देखने को मिल जाता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब पर्टिकुलर उस क्षेत्र में अगर आप जाते हैं तो वहाँ पर हमें उस क्षेत्र का जो स्पेशल पहनावा होता है, जैसे साउथ में जाएंगे तो साउथ लोग वहाँ की जो ड्रेस होगी वो अलग तरह की होगी। इसी तरह से पंजाब में जाएंगे तो सलवार कुर्ते भी आपको नजर आएंगे, है ना।
बिल्कुल। हम्म।
और राजस्थान में जाएंगे तो राजस्थानी जो चोली और वो होता है, हाँ, वो वो आएगा।
घाघरा चोली जो है।
तो अलग अलग चीज़ का अलग अलग होता है। इसी तरह से अगर हम बोलें नृत्य का, तो हर क्षेत्र का अपना अपना एक नृत्य होता है। वैसे तो हम सभी नृत्य सबने देखे हुए हैं, लेकिन पर्टिकुलर कुछ क्षेत्र के अपने स्पेशल नृत्य होते हैं, वो, वो उस क्षेत्र की पहचान कराते हैं।
जी। हम्म।
तो ऐसा माना जाता है कि हमारे वहाँ की ये जो संस्कृति है ये बहुत पहले से युगों युगांतर से चली आ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
लेकिन होता क्या है कि ऐसा नहीं है, ये ये जो है समय समय के साथ बदली हुई है और आज भी बदल रही है हमारी संस्कृतियाँ।
बिल्कुल, ये इवॉल्व होता रहता है समय के साथ। जैसे जैसे मनुष्य जो है वो ज़्यादा जब विकसित होते रहते हैं तो ज़्यादा चीज़ें बदलती रहती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। बिल्कुल, तो यहाँ भी संस्कृति भी ऐसा नहीं कि फिक्स हो गई, आज ये संस्कृति आगे बदलेगी नहीं। कभी कभी दो क्षेत्र के जो बॉर्डर होते हैं, है ना, एक क्षेत्र में दूसरे क्षेत्र के लोग आ जाते हैं तो उनका जो एक अलग संस्कृति फॉर्म हो जाती है वहाँ पर।
जी। बिल्कुल।
एक जो पहला क्षेत्र उसकी और दूसरे क्षेत्र की मिलकर एक नई संस्कृति बन जाती है।
जैसे हम दिल्ली की ही बात कर लें, तो यहाँ पर पूरे देश से लोग जो हैं मौजूद हैं।
हम्म।
यहाँ पर आपको थोड़ा-सा असम का भी आपको संस्कृति का भाव महसूस होगा, थोड़ा हरियाणा का, पंजाब का, पूरा देश।
बिल्कुल हाँ। हर तरह का खान पान मिल जाएगा, हर तरह की भाषा मिल जाएगी, हर तरह का पहनावा मिल जाएगा, है ना, हर तरह के मंदिर मिल जाएंगे।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसमें सभी चीज़ का कल्चर है, इसीलिए हम दिल्ली को बोलते हैं मिनी इंडिया एक तरह से सोच लो, है ना।
जी, जी।
तो ये तो यहाँ पर मेन जो है, हम लोग आज जो बात इस चैप्टर में जो हमारी मेन बात हो रही है उसमें कुछ क्षेत्रों को बताया गया है, उन क्षेत्रों की जो कल्चर है उसके बारे में बताया गया है।
हुँ।
तो आपके बुक में बच्चों, आपके बुक में एक मैप दिया गया है, उसमें कुछ कुछ क्षेत्रों को बताया गया है। देखिए मैं आपको मैप दिखा रही हूँ, स्क्रीन पे आपका मैप है। देखिए अगर मैप आप देखें तो मैप में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनको पिंक कलर से किया गया है, है ना।
जी।
तो पिंक कलर में जैसे राजस्थान, केरल, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, है ना।
राजस्थान है, उड़ीसा। हुँ। बिल्कुल।
कहने का मतलब यह है कि आज के इस जो सेशन है इसमें हम इन जो क्षेत्र है इनकी कल्चर्स के बारे में बात करेंगे। तो हम्म
तो मैम अ, ये जो हमने मैप यहाँ पर हम देख पा रहे हैं, इसके बारे में समझ पा रहे हैं, मुझे तो पता लग रहा है कि जो पिंक में है वो हाईलाइटेड है।
हम्म
लेकिन जैसा कि हम सभी जानते हैं समावेशी कक्षा का हमारा ये स- अ, सत्र रहता है, तो ये खास सत्र है, हम इसमें अ, इंक्लूसिविटी की बात करते हैं, तो हमारी कक्षा में विशेष आवश्यकता वाले बच्चे भी हो सकते हैं।
बिल्कुल
तो ऐसे में ये कॉन्सेप्ट जो है उनके लिए कैसे और सुगम्य आसान बनाया जा सकता है?
बिल्कुल बहुत अच्छी बात कही है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक टैक्टाइल मैप तैयार किया गया है, जिसमें देखिए ऊपर लिखा हुआ है मैप रीजन्स ऑफ इंडिया, अलग अलग क्षेत्र हैं इसके, और ये एक इंडिकेटर दिया हुआ है जिससे पता चल जाएगा हमने मैप को सीधा पकड़ा हुआ है, छू के देख सकते हैं।
जी। छू कर हम इसे देख सकते हैं। हम्म।
इसके अलावा आउटलाइन और अंदर की जो लाइन है ये है ना, बाउंड्री लाइन है, और ये भी अंदर की जो लाइन है, इन सबको हमने एम्बॉस किया हुआ है। ये एम्बॉस लाइन है, ये स्पेशल एक ग्लू आता है जिसे किया गया है।
जी। तो ये उभरी हुई हैं ये लाइंस।
बिल्कुल उभरी हुई हैं, तो एक दृष्टिबाधित जो बच्चा है वो आराम से टच करके पता लगा सकता है कि इंडिया का मैप है और कौन सा क्षेत्र कहाँ है। इसके लिए जैसे हमने उड़ीसा है, उड़ीसा में इसके इसको शॉर्ट फॉर्म में उड़ीसा लिखा हुआ है ब्रेल में, और एक इंडिकेटर दिया हुआ है जिससे ये पता चल जाएगा कि यहाँ हाँ ये वो क्षेत्र है जिसके बारे में आज बात की जा रही है।
जी। कि ये उड़ीसा है। हम्म। जी।
तो जिन जिन क्षेत्रों की बात की जा रही है उस उन क्षेत्रों में मैंने ब्रेल में, प्रिंट में प्लस इंडिकेटर लगाया। देखिए केरल में लगाया है, ठीक है, फिर ये राजस्थान में देखिए राजस्थान लिखा है, इसमें लगाया है, हिमाचल प्रदेश में लिखा लगा रखा है, उत्तर प्रदेश में लगा रखा है, और यहाँ पर पश्चिम बंगाल में भी लगा रखा है और ब्रेल में भी लिखा गया है।
राजस्थान में है। हम्म। उत्तर प्रदेश में। यानी जब भी बच्चा इसे छू कर देखेगा तो उसे पता लग जाएगा कि ये बाउंड्री है और इस बाउंड्री से सटे हुए ये क्षेत्र हैं।
हम्म ये क्षेत्र है और इनके बारे में आज चर्चा की जा रही है, तो उनके लिए उनको फैसिलिटेट करने के लिए ये मैप आपका बना हुआ है, ठीक है।
हम्म। चर्चा कर रहे हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब हम अब हम बात करें इसमें पहले टॉपिक के बारे में, तो जैसे कि मैंने कहा कि किसी व्यक्ति को अगर हम बोलते हैं किसी विशेष क्षेत्र से कैसे जाना जाता है तो उसकी भाषा होती है।
हम्म। जी, जी।
तो आज हम लोग केरल के बारे में, जो हमने केरल अभी शो किया था बच्चों को मैप में, उसकी उसमें भाषा का विकास किस तरह से हुआ उसके बारे में चर्चा करेंगे।
हम्म।
जैसे महोदयपुरम का जो चेर राज्य है वो केरल राज्य का एक हिस्सा था नवीं शताब्दी में, और इस इलाके में ज़्यादातर मलयालम भाषा ही बोली जाती थी।
बोली जाती है।
और वहाँ के जो सम्राट लोग थे, राजा लोग थे, वो अपने जो भी अभिलेख थे, अभिलेख मीन्स जो आ, उसका पत्थर का बड़ा सा शिलालेख टाइप का जो होता है, उसमें खोद करके, है ना, कुछ लिपि लिखते थे, तो उन्होंने उसमें आ, मलयालम में लिखी गई है।
हम्म।
आपके स्क्रीन पे जो दिखाया कर, दिखाया हुआ देखिए एक अभिलेख, मलयालम में रचित आरंभिक केरल का एक अभिलेख, ठीक है, इसमें मलयालम भाषा में लिखी है। हालांकि मुझे मलयालम आती नहीं है,
और ये 9वीं शताब्दी की बात है, यानी बहुत पुरानी बात है, लेकिन फिर भी आपको ये पढ़ के देख के समझ आ जाता है कि तब भी मलयालम का प्रचलन था।
सोचिए। हम्म, तब भी मलयालम, हाँ, मतलब उस टाइम पर मलयालम प्रचलन था और मलयालम भाषा में पूरा एक अभिलेख लिखा हुआ उन्होंने, अभिलेख ना।
बिल्कुल।
इसके आगे चलते हैं, अब मलयालम तो वहाँ की भाषा ही थी <clears throat> लेकिन चेर लोगों ने मलयालम के साथ साथ जो है संस्कृत जो भाषा है उससे भी बहुत कुछ उन्होंने लिया है। केरल के जो मंदिर है <clears throat> या थिएटर है वह वो जो है संस्कृत जो बड़े महाकाव्य हैं उस पर बेस्ड हैं सारे। मलयालम भाषा की जो पहली साहित्यिक कृति थी वो बारहवीं शताब्दी में मतलब बताई जाती है और वो पूरी तरह से संस्कृत में ही लिखी गई थी, इसीलिए संस्कृत की ऋणी उसको कहते हैं। लीला तिलकम यानी चौदहवीं शताब्दी का एक ग्रंथ था जो जिसमें व्याकरण और काव्यशास्त्र से संबंधित था।
हम्म।
इसे मणिप्रवालम शैली में लिखा गया था। अभी मणिप्रवालम शब्द से नहीं पता चल रहा क्या इसका मीनिंग क्या है, तो मणिप्रवालम दो शब्दों से मिलकर बना है, हीरा और मूंगा, जो दो भाषाएं जिसमें संस्कृत और क्षेत्रीय भाषा, संस्कृत थी, क्षेत्रीय भाषा थी आपकी मलयालम, तो इन दो भाषाओं से मिलकर ये मणिप्रवालम बना गया है। और इस मणिप्रवालम शैली में ही आपकी जो लीला तिलकम ग्रंथ है उसको लिखा गया था। ठीक है, तो ये ये तो हुई भाषा की बात। अब अगर हम भाषा के अलावा दूसरी जो चीज़ थी हमने बताई थी कि टेम्पल्स के बारे में, धर्म के बारे में, धर्म से भी हम पता कर सकते हैं कि वो किस क्षेत्र से का कल्चर है।
हम्म।
तो जो अन्य क्षेत्रों में क्षेत्रीय संस्कृतियाँ थी वो हमारे क्षेत्रीय धार्मिक जो परंपराएं थी उनके आजू बाजू में इर्द गिर्द ही विकसित हुई थी। और उसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है पुरी में, यानी उड़ीसा में जो पुरी है उसमें एक मंदिर है जिसका नाम है जगन्नाथ मंदिर।
जी, बहुत ही प्रचलित है, अ, बहुत प्रख्यात, बहुत से लोग जाते हैं, बहुत मान्यता है इससे जुड़ी हुई।
जब बिल्कुल, मतलब पुरी के नाम बोले तो लोग उसको जगन्नाथ से ही रिलेट करते हैं।
और एक आरती जो है यहाँ पर एक खास बात है इसके।
हाँ, वो बहुत ही मेन वहाँ की चीज़ है जो कोई मिस नहीं करना चाहता अगर जगन्नाथ मंदिर जाता है।
बिल्कुल।
तो जगन्नाथ का मतलब जग प्लस नाथ, जग मतलब संसार यानी दुनिया और नाथ मतलब मालिक। ठीक है, तो ये जो जगन्नाथ है ये विष्णु का ही इसको पर्यायवाची माना जाता है।
वहाँ के जो लोकल लोग थे, है ना, वो जो लोकल लोग थे वो इस जगन्नाथ की जो इमेज है उसको एक वुडन में बनाया करते थे, लकड़ी की प्रतिमा वो बनाते थे। और ये जो परंपरा है, उनकी जो ट्रेडिशन है लकड़ी से बनाने वाली, ये आज भी वहाँ पर पॉपुलर है। बारहवीं शताब्दी में अनंत वर्मन, जो गंग वंश का एक बहुत ही शूरवीर राजा था, उसने पुरी में इसी जो जगन्नाथ है उसका एक मंदिर बनाया, यानी कि विष्णु का मंदिर बना बनवाया उसने।
हम्म।
और उसके बाद 1230 में एक और राजा था जिसका नाम था अनंग भीम तृतीय यानी थर्ड, उसने अपना पूरा का पूरा जो राज्य था वो उस पर न्यौछावर कर दिया, यानी इसको अर्पित कर दिया। लोग करते हैं ना अपनी कोई चीज़ भगवान के नाम पर, वैसे इसने इस मंदिर के नाम पर अपना पूरा राज्य अर्पित कर दिया और अपने आप को उसने डेप्यूटी यानी प्रतिनियुक्त घोषित कर दिया कि मैं उस मंदिर का प्रतिनियुक्त यानी डेप्यूटी हो जाऊंगा। अब सामने जैसे स्क्रीन पे आपको दे रखा है जगन्नाथ का मंदिर पुरी में, देखिए कितना सुंदर और ह्यूज मंदिर है। तो ये जो मंदिर है, जैसे जैसे ये मंदिर तीर्थ स्थल या तीर्थ यात्रा के केंद्र के रूप में इसका, इसकी जो इम्पोर्टेंस थी वो बढ़ने लगी, लोग यहाँ आने लगे और उसको तीर्थ स्थल मानने लगे, है ना, तो एक सेंटर बन गया। तो धीरे धीरे क्या हुआ, इसके सामाजिक और राजनीतिक जो इश्यूज थे उसमें भी इसकी जो इम्पोर्टेंस थी वो बढ़ने लगी। अब हर कोई राजा जो भी उड़ीसा को जीतता था उसका पहला काम ये होता था कि इस मंदिर पर अपना नियंत्रण स्थापित कर ले, क्योंकि उसका मानना ये था कि अगर मैंने इस मंदिर पर अपना नियंत्रण कर लिया तो इसका मतलब है कि वहाँ के जो लोकल लोग हैं वो ऑटोमेटिकली हमारे अपने हो जाएंगे, उनकी स्वीकृति मिल जाएगी।
क्योंकि बहुत सारे लोग होंगे जिस जिनकी मान्यता जो होगी इस मंदिर में होगी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, है ना, माने तो वो सब उनके साथ जुड़ जाएंगे।
जी।
तो राजा को क्या चाहिए, प्रजा का साथ।
हम्म।
तो जो लोगों का साथ हो जाएगा तो अपने आप ही वो उसमें उनका नियंत्रण अच्छी तरह से हो जाएगा।
यानी एक स्टैटिस्टिकल मूव की तरह देख सकते हैं, राजनीतिक मूव।
हाँ, ये तभी बोला ना कि उसके सोशल और जो राजनीतिक जो इशू बढ़ने लगे तब सब सब सारे राजाओं को ये लगा, चाहे वो मुगल वाले थे, मराठे लोग थे, चाहे मुगल्स थे, चाहे ईस्ट इंडिया कंपनी थी, सबने इस पे आक्रमण किया और उसको जीत लिया और पूरा कंट्रोल इस पे बना लिया।
हम्म। तो मैम चाहे हम यहाँ पर बात सामाजिक विज्ञान की कर रहे हैं, लेकिन हमने ये देखा है कि जैसे आप भी कहानी के माध्यम से हमें ये समझाने की कोशिश कर रही हैं, तो मुझे लगता है कुछ खास बात है शायद कहानियों में कि आपके जहन में ये वैसे ही बैठ जाती हैं।
हम्म। बहुत सही बात है, क्योंकि ऐसे हम बोले हिस्ट्री तो लोग बोलते हिस्ट्री इज़ अ मिस्ट्री, है ना, <laughs> बोरिंग लगता है।
हाँ हाँ, बोरिंग लगता है बच्चों को ये।
तो मीन्स ये है कि हिस्ट्री को अगर कहानी के रूप में आप पढ़ें तो मुझे नहीं लगता कि हिस्ट्री इतनी टफ चीज़ है, सिंपल चीज़ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आप फर्स्ट अगर रीजनल कल्चर बोले तो लगे यार बड़ा हार्ड वर्ड है, कैसे इसको पढ़ेंगे, बट इसको अलग अलग तरीके से कि कौन कौन से इसके रूप है कल्चर के, उसको डिफरेंट डिफरेंट वे में पढ़ेंगे तो ईजिली आपको समझ आ जाएगा।
हम्म। हाँ। <laughs> बिल्कुल। बिल्कुल।
ठीक है, तो ये तो था मंदिर के बारे में आपका। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। अब इसी के देखिए एक आ, वो बनाई थी पांडुलिपि, है ना, जैसे बालभद्र सुभद्रा जो जगन्नाथ की बहन थी उसकी लघु मूर्तियाँ, छोटी छोटी मूर्तियाँ बनाई गई हैं तालपत्र यानी ताड़ के पत्तों के ऊपर उड़ीसा में।
हम्म।
चलिए अब हम बात करते हैं आगे। अब हम आते हैं सीधा राजस्थान की ओर। जैसे मैंने मैप में आपको दिखाया था पहले, है ना, राजस्थान के बारे में, तो केरल के बारे में हो गया।
जी।
नेक्स्ट हमारा काम है राजस्थान के बारे में। अब राजस्थान वर्ड जब आता है तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या बात आती है?
हुँ। अ, 2 चीज़ें मुझे याद आती हैं, मैं आपको बताती हूँ।
हम्म
एक पहली चीज़ जो है राजस्थान के बारे में हमें अपने वीर राजपूत जो हैं वो याद आते हैं और दूसरी चीज़ मुझे याद आती है रेगिस्तान।
हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये तो ठीक ही है कि राजस्थान मतलब वहाँ के बड़े बड़े योद्धा होना ना, नाम से लगता है कि हाँ भी वहाँ बड़े बड़े योद्धा होंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि सारे लोग ही योद्धा होंगे और आज भी हो रहे हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं कि नहीं थे, है ना, पहले तो बहुत ज़्यादा थे।
जी, जी। जी। बहुत से वीरों ने उस भूमि पे जन्म लिया है।
बिल्कुल, और उसके लिए बहुत कुछ किया भी है, तो वही उनका कल्चर है, उनकी जो वीरता है, शूरवीरता है उनके राजपूतों की, वही वहाँ के कल्चर को शो करता है।
बिल्कुल, हुँ।
तो राजपूतों की जब बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है जब राजपूत लड़ाई के लिए जाता था,
तो योद्धा और योद्धा के साथ फिर मुझे याद आ रहा है तलवार यानी हथियार।
हम्म हथियार के बिना कैसे जाएगा लड़ाई के लिए।
तो अ, बच्चों को समझाने के लिए भी क्या हमारे पास कुछ इस तरह का अ, कोई टीएलएम है, हथियार कोई अ, कोई सामान है जो आपने तैयार किया है कुछ?
तो देखिए हर चीज़ का कुछ ना कुछ तो जोड़ होता ही है, है ना।
बिल्कुल।
अगर राजपूतों की बात करें तो सबसे पहले हमारे जो दिमाग में एक तो आती है उनकी मूछें, तनी हुई मूछें, है ना, कि हमेशा वो बोलते रहे ऐसे मूछों को ताव देते थे, चलो हम राजपूत हैं।
जी, जी। हुँ।
और दूसरी बात जब युद्ध में जाते थे तो मेन था उनका तलवार।
हुँ।
तो मैंने एक छोटी सी तलवार यहाँ पर तैयार की है बच्चों को दिखाने के लिए कि इस तरह की कुछ तलवार होती थी।
तो ये तलवार हम दिखाएँगे भी।
हम्म ठीक है, ये देखिए तलवार अगर देखें तो दोनों साइड से,
हुँ। तो ये आपने कैसे बनाई है, ये थोड़ा-सा बताएँ?
ये एक्चुअली मेरे पास एक कार्डबोर्ड था, गत, गत्ते का टुकड़ा था, उस गत्ते के टुकड़े में मैंने एक शेप बनाई, काटा और उसको सिल्वर पेपर मेरे पर पड़ा हुआ था, उस सिल्वर पेपर को मैंने पेस्ट कर दिया।
जी। हुँ। उस आकार में काटा। हुँ। अच्छा, इसे पकड़ने का भी ना एक अलग अंदाज़ होता है।
बिल्कुल, अब मैं बोलूँ कि मैं भी राजपूत हूँ लेकिन मैं योद्धा नहीं हूँ।
<chuckles>
<laughs> तो उनका जो है इस तरह से पकड़ के इसको तलवार को हम लोग बच्चों को शो कर सकते हैं, चाहे मेले से खरीद के ले आइए, आज तो हर जगह मिलती है।
हाँ। और बच्चों की अ, कक्षाओं में भी हम देखते हैं इस तरह की प्रैक्टिसेज़ कराई जाती हैं। अ, ऐसी कहानियों के माध्यम से हुँ।
बिल्कुल, बहुत नाटक कराए जाते हैं, हाँ, जिसमें तलवार को अब हम ओरिजिनल तलवार तो ला भी नहीं सकते और लानी भी नहीं चाहिए, है ना, या फिर ऐसे बना।
बिल्कुल। जो खिलौनों वाली तलवार होती है, शस्त्र के तौर पर बच्चे उसे
अब इसमें क्या है, बस मुझे मुश्किल से हार्डली से फिफ्टीन मिनट्स लगे और आपकी तलवार तैयार हो गई है।
जी। लेकिन बच्चों के लिए ये कॉन्सेप्ट कितना ज़्यादा मज़ेदार हो जाता है कि आज अगर हम राजपूतों के बारे में या योद्धाओं के बारे में पढ़ रहे हैं, तो तलवार भी मौजूद है।
तो तलवार में होता है कुछ ना टेलम है उसके बारे में, ठीक है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अब क्या होता था, जब हम राजस्थान की बात करते हैं तो 19वीं शताब्दी में जो अंग्रेज़ लोग, हमारे ब्रिटिशर्स लोग रहते थे, उनका ये मानना था कि ये ऐसा प्रदेश है राजस्थान जहाँ केवल और केवल राजपूत ही रहते थे, और उन्होंने इसलिए उसका नाम रख दिया राजपूताना।
हुँ। हुँ।
ठीक है, अब ये क्या बिल्कुल सही है कि वहाँ केवल राजपूत ही रहते होंगे?
नहीं, अगर अलग-अलग लोग भी वहाँ पे अलग-अलग मान्यताओं के लोग भी वहाँ पर रहते हैं, तो केवल एक के आधार पे उसे निर्धारित करना अ, उचित नहीं होगा।
उस टाइम पर उन्हें कह दिया, बट राजपूत तो और भी क्षेत्रों में रहते हैं, तो ये आंशिक रूप से, पार्शियल रूप में ये सत्य है कि वहाँ पर राजपूत ही रहा करते थे।
हुँ।
लेकिन भारत के उत्तरी और मध्यवर्ती भागों के अनेक ऐसे ग्रुप्स हैं जो आज भी मतलब क्या बोलते राजपूत हैं, अपने को राजपूत कहते हैं, लेकिन विभिन्न क्षेत्रों में वो लोग रहते हैं।
बिल्कुल।
ठीक है, तथा फिर भी ये माना जाता है कि राजपूतों ने राजस्थान को एक अपनी एक, एक विशेष जो है संस्कृति प्रदान की है। वो क्या है? शूरवीरता,
और इसमें कोई शक नहीं है।
नो डाउट <laughs> बिल्कुल। तो राजपूत जो थे वो वीर शासकों के रूप में जाने जाते हैं, शूरवीर मानना मानते हैं, और उनके जो आदर्श हैं वही उनकी जो कल्चर ट्रेडिशन है उस पर अपनी पहचान छोड़ते हैं।
हुँ।
ठीक है, अब आठवीं शताब्दी में जो राजस्थान था उसमें ज़्यादातर जो है राजपूत राजाओं ने ही शासन किया है, और उसमें से एक बहुत ही शूरवीर शासक था जिसका नाम था पृथ्वीराज चौहान, जिसको कोई भूल नहीं सकता, उसका नाम ही अपने आप में बहुत कुछ कह देता है।
बिल्कुल।
ठीक, अब वहाँ जो वो थे राजपूताना संस्कृति की बात करें तो एक संस्कृति ये भी है कि जो राजस्थान के लोग, जो राजपूत लोग जो लड़ाई के मैदान में जाते थे, युद्ध के मैदान पे जाते थे, तो ऐसा कहा जाता है कि कभी भी वो लड़ाई में अगर हारने भी लगे तभी पीठ दिखाकर नहीं जाते थे।
हुँ। यानी मैदान छोड़ के नहीं भागते थे।
बिल्कुल, ये कहानी है, हमने देखी नहीं, आपने देखी नहीं, बट ये कहानियों में लिखा हुआ है। इन्हीं कहानियों को अब जो है सुरक्षित रखने के लिए काव्यों और गीतों के माध्यम से इनको सुरक्षित रखा गया है।
बिल्कुल।
अब ये जो हमारे काव्य गीत हैं, ये उन जो शूरवीर लोग हैं उनके हमें हमेशा याद दिलाते रहते हैं कि ऐसे शूरवीर लोग हमारे भारत में थे, भारत के राजस्थान क्षेत्र में थे।
हुँ।
अब इन कहानियों में किस, किस कौन से इमोशंस को शो किया गया, कौन सी फीलिंग को शो किया, किया गया है। जो राजपूत लोग स्वामी भक्त थे, है ना, मित्रता के न, मतलब बहुत अच्छी मित्रता करते थे, या प्रेम, शौर्य, या फिर अपना गुस्से के लिए गुस्सा बहुत जल्दी आता था उनको, तो इन चीज़ों के लिए ये भावना है, इनका चित्रण उनकी कहानियों में अभी भी जो कहानियाँ हैं उसमें होता है।
हुँ।
एक और चीज़ है कि वीमेंस के बारे में, स्त्री के बारे में, स्त्रियों का भी थोड़ा बहुत इसमें रोल रहा है, मतलब कहानियों में उनका चित्रण रहा है।
हुँ।
वो चित्रण ये रहा है कि उनके जो पति लोग थे उनके साथ उनका जीवन मरण दोनों का वो अनुकरण करते थे। मतलब ये था जीने, जब जी रही तब तो ठीक ही है, लेकिन जब उनका पति के मर जाता था तो मरने के बाद उसे भी ज़बरदस्ती उसी चिता में जला दिया जाता था और उसको सती प्रथा के नाम से जाना जाता है।
हुँ। सती कर दिया जाता था। हुँ। और ये भी लोगों को आज इस बात को समझने की ज़रूरत है कि ये जिस दौर की बात है, ये बहुत ही पुरानी बात है।
हम्म, हम्म, हम्म।
उस समय की अ, प्रथाएँ अलग थी और फिर ये ऐसी प्रथा जो है फिर इसके खिलाफ़त भी इसकी हुई, इसके खिलाफ़ भी मूवमेंट्स हुई।
हुई और, और बिल्कुल रिफॉर्म्स हुई। हमारे एक बहुत सारे समाज सुधारक थे जिन्होंने राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का अंत कर दिया।
बिल्कुल। जी।
तो गलत चीज़ थी, बट उस टाइम की लोगों की ये मान्यता, कल्चर था एक तरह से सोचो कि जो नहीं होती थी ये बोलते थे ये कैसी औरत हो गई जो अपने पति के साथ नहीं, इसकी सती होना नहीं चाहती है।
हुँ।
ठीक है, चलिए ये तो हमें दो दो संस्कृति के बारे में बात कर ली।
बिल्कुल।
हम आगे चलते हैं। अब इन जो हमारे ये है रीजनल है, उनसे थोड़ा सा अलग हटकर कथक नृत्य की कहानी। अब जो कथक नृत्य है ये भी किसी न किसी क्षेत्र का तो है, तो ये जो है ये उत्तर भारत के अनेक भागों से जुड़ा हुआ है।
बिल्कुल। हम्म।
कथक, कथक का मतलब होता है कथा, संस्कृत का वर्ड है कथक, उसका अर्थ होता है कथा, जिसका कथा का मतलब होता है कथा सुनते हैं, यानी कहानी सुनते हैं, ठीक है।
हम्म।
अब कथक कथा यानी कहानी सुनाने वालों की एक जाति को कहा जाता है कथक, यानी वो कहानी की अभिव्यक्ति, मतलब अपने जो आपने कथक अगर देखा होगा, हाँ कैसे करते हैं, अपने हाव भाव बोलते हैं ना, अपने आँखों से, अपने चेहरों से ऐसी ऐसी मुद्राएं बनाते हैं वो लोग, जिससे पता चल जाता है कि कौन सी कहानी आप बता रहे हैं, यानी कहानी की अभिव्यक्ति, कहानी को एक्सप्रेस करना।
भावों को अभिव्यक्त करना, एक्सप्रेस करना। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। जी।
पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन के प्रसार के बाद कथक जो था एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में उभर कर आने लगा और मुगल बादशाहों के शासनकाल में इसको एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में विकसित किया गया। ठीक है।
तो अ, मैम ये तो हम समझ ही रहे हैं अ, डांस फॉर्म्स और जैसे और भी पावर पॉइंट में आपने मेंशन किए हुए हैं, जैसे कथक उत्तर प्रदेश का या कथकली केरला।
हम्म हम्म
अ, लेकिन जब हम बच्चों की बात करते हैं तो ये उनके लिए और ज़्यादा आसान कैसे बनाया जा सकता है, क्योंकि अक्सर बच्चों को ये मुश्किल लगता है याद करना कि ये डांस फॉर्म इस क्षेत्र का है।
बिल्कुल। हम्म ये बहुत सही बात।
और समावेशी कक्षा में भी इसे आसान बनाने के लिए क्या कुछ स्ट्रैटेजीज या कोशिश की जा सकती हैं?
देखिए वैसे तो हमने कथक के बारे में बोला तो कथक तो दो घरानों के बीच में ही था, राजस्थान और लखनऊ में, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये नृत्य केवल वहीं तक सीमित था।
जी।
हमारे छह शास्त्रीय संगीत ऐसे नृत्य ऐसे हैं जिनको शास्त्रीय मतलब आज़ादी के बाद उनको शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता मिल गई।
हम्म।
वो छः छः नृत्य आपके सामने इसको बोर्ड में लिखे हुए हैं। कथक जो उत्तर भारत का था, कथकली केरल का, भरतनाट्यम तमिलनाडु का, ओडिसी उड़ीसा का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, मणिपुरी मणिपुर का। अब क्योंकि अब समावेशी की बात आपने की है ना, तो समावेशी के लिए हमने हमने स्पेशल बच्चों के लिए कुछ ही अलग अलग तरह के फ्लैश कार्ड बनाए हैं, जिससे आपको नृत्य के बारे में देखिए, ये जैसे एक नृत्य है, है ना।
जी, और हम्म। जी, हम बच्चों को हाँ, जी। जी।
अब जो लो विजन बच्चा है या आपका वो है आ, क्या बोलते हैं, और जो साइटेड बच्चे, वो उन्होंने इस नृत्य को देखा, ठीक है,
हम्म। हम्म।
इस नृत्य को देखा और देखने के बाद देखिए इसको सब पलट कर हमने इंडिकेटर लगाया सीधा पकड़ने के लिए, और इसमें अगर ध्यान से देखिए तो ऊपर लिखा हुआ है ओडिसी, है ना, ओडिसी यानी नृत्य का नाम है ओडिसी नृत्य, और ब्रैकेट में लिखा है उड़ीसा, क्योंकि ये उड़ीसा से संबंधित
जी। जी, ओडिसी। हम्म। ओडिशा का, उड़ीसा से ओडिसी। हम्म।
ओडिसी, ठीक है, उड़ीसा में ओडिसी नृत्य फेमस है, इसलिए इसी चीज़ को हमने ब्रेल में लिखा गया, ये ओडिसी लिखा है और उसके नीचे ब्रैकेट में लिखा है उड़ीसा।
ब्रेल में लिखा। जी।
तो हमारे जो स्पेशल बच्चे हैं वो इसको टच करके ये पढ़ सकते हैं, फील कर सकते हैं और बाकी बच्चे पढ़ सकते हैं।
फील कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं।
इस हम्म अब बिल्कुल, अब नेक्स्ट के बात हम करें तो ये देखिए इसमें आपका कॉस्ट्यूम ही देखिए बिल्कुल अलग तरह का है, है ना, बिल्कुल देखने में तो सुंदर लग रहा है।
तो ये पहले था उड़ीसी, ओडिशा से। बिल्कुल।
और ये कौन सा नृत्य अगर इसको पलटे एकदम से अचानक से, इसको टेस्ट के वे में भी कर सकते हैं बच्चों के कि बताओ भी इसको, इस कॉस्ट्यूम को देखकर कैसे पता चलेगा।
हाँ। आ, मुझे तो ये नॉर्थ ईस्ट का कोई डांस फॉर्म लग रहा है।
ऐसा लगता है ना कि इसने वाला, देखिए तो ये देखिए बिल्कुल मणिपुर, यानी
मणिपुर, मणिपुर से मणिपुरी।
मणिपुर से याद करने में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है, मणिपुर का है इसलिए मणिपुरी नाम है और इसी को हमने ब्रेल में भी लिखा गया फील कर, और ये इंडिकेटर इसमें भी दिया हुआ है, तो ये मणिपुर के, तो इसको इसके मतलब प्लेवे मेथड से भी आप बच्चों को समझा सकते हैं।
हम्म। यहाँ पे मेंशन कर रखा है। ठीक है, तो ये था मणिपुरी, मणिपुर से।
आगे चलते हैं, ये आपका तीसरा नृत्य है। तीसरा नृत्य यहाँ देखिए कौन सा नृत्य है,
जी। ये कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश से।
आंध्र प्रदेश। अब इसको नाम से तो नहीं हम इसको रिलेट कर सकते हैं, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी है ना, कुछ को हम नाम से करेंगे, कुछ को वैसे इसको लर्न करना पड़ेगा।
जी। हाँ।
तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, और ये कुचिपुड़ी इस ब्रेल में भी और इसको आंध्र प्रदेश में लिखा गया, ठीक है।
हम्म। जी।
इसी तरह से हम और देखें तो ये एक नृत्य है जी सबसे इम्पोर्टेंट जिसके बारे में बात कर रहे हैं, कथक, जो उत्तर भारत का है,
हाँ, उत्तर भारत से कथक
है ना, ये इसको ब्रेल में भी हमने इसको मेंशन किया हुआ है।
मेंशन किया हुआ है। ठीक है।
अब एक और इसके बारे में ये देखिए कितने मुखौटा, हम बोलते हैं मुखौटा, किस नृत्य में मुखौटा लगाकर डांस किया जाता है, तो ये मुखौटा लगाकर कौन से नृत्य में, तो बच वन टू थ्री और ये आ गया हमारा कथकली।
हाँ। कथकली। अच्छा, कथक और कथकली दोनों अलग-अलग हैं।
हम्म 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 दोनों अलग अलग कर, लोग काफ़ी रिलेट कर देते हैं उसको, लेकिन ये केरल का कथकली है, ठीक है, जिसके बारे में हमने पढ़ा भी और इसी को ब्रेल में भी लिखा गया है।
हाँ। जी। हम्म, लिखा हुआ है।
अब लास्ट छठा जो है उसके बारे में बात करते हैं। ये देखिए,
तो ये तो भरतनाट्यम होना चाहिए।
देखिए मुद्रा से भी और पहनावे से पता चल रहा है थोड़ा सा कि भरतनाट्यम किसकी मुद्रा लग रही है, और इसको पलटे, ये देखिए ये आ गया
बिल्कुल। बिल्कुल, तमिलनाडु से भरतनाट्यम।
तमिलनाडु का, ठीक है, ये इंडिकेटर्स भी और ये ब्रेल में भी लिखे गए हैं।
और ये ब्रेल में भी मेंशन किया गया है ताकि बच्चों को आसानी से ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है ये समझ आ जाए।
हम्म
और मैम समय थोड़ा सा कम है तो हम संक्षिप्त रूप से बात करेंगे अपने अगले विषय पे।
ठीक है, बस थोड़ा सा हम बताते हैं आगे, क्योंकि अभी हमने इतनी कल्चर्स के बारे में बात की है ना, तो अब हम थोड़ा सा चलते हैं आर्ट की तरफ।
डेप्थ में हमने जान लिया है।
आर्ट मतलब मिनिएचर, नाम से पता चले मिनी यानी ऐसे चित्र जो छोटे आकार के होते थे, है ना।
हम्म। मिनी। जी।
तो एक मिनिएचर भी ऐसी चीज़ है जिससे उस टाइम के जो कल्चर था उसके उस क्षेत्र के बारे में पता चलता है।
बिल्कुल।
तो जितने हमारे मुग़ल लोग जब आए थे हमारे इंडिया में, उनमें जैसे अकबर, जहांगीर, शाहजहां लोग थे, उन्होंने उन सारे जो चित्रकार थे उनको एक तरह से संरक्षण प्रदान किया, जो भी इतिहास या काव्यों की पांडुलिपियाँ है ना चित्रित करते थे उनको संरक्षण दिया।
हम्म।
और ये पांडुलिपि जो है बहुत ही ब्राइट कलर्स में बनाई जाती थी, ठीक है। अब इनका जब वो हो गया डिक्लाइन हो गया मुगल साम्राज्य का, तो धीरे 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 वो क्षेत्र छोड़ के दूसरे क्षेत्र में। कहने का मतलब यह है कि एक क्षेत्र में जो चीज़ थी कल्चर, वो अब दूसरे क्षेत्र में पहुंच गई है।
जी।
ठीक है, अब देखिए कुछ मिनिएचर के इसमें छोटे छोटे शिकार के दौरान आराम करते हुए अकबर।
और मुझे लगता है उनके रोज़मर्रा का जो जीवन था उसके बारे में हमें इससे देख के ये जो समझ आ सकता है।
हाँ, छोटे से चित्र में बहुत ज़्यादा कुछ कह दिया।
बिल्कुल।
ठीक है, तो उस टाइम के होली खेलते हुए और शिकार के दौरान ऐसे ही कुछ यहाँ पर कुछ शैलियों के बारे में बताया गया, कांगड़ा शैली के बारे में बताया गया कैसे कैसे बनाया जाता है।
जी।
और नेक्स्ट लास्ट इसमें बंगाल के बारे में, बंगाल वर्ड आता है तो हमें रस, रसगुल्ला के रसगुल्ला बोलते हैं।
रसगुल्ला कहते हैं वैसे उसे। <laughs>
<laughs> तो यहाँ पर जो बंगाल में किस किस तरह से आपके आ, मतलब जो हम लोग बंगाल में बंगाली बोल, बोली जाती हैं, लेकिन बंगाली के साथ साथ वहाँ पर संस्कृत का भी था। ठीक है, ये नहीं बोल सकते कि ग्रंथों से भी पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्कृत उपयुक्त भाषाएं नहीं बोलते, लेकिन शुरू के जो ग्रंथ थे उसमें संस्कृत का बहुत ज़्यादा प्रभाव मिला है हमें। तो ये देखिए बंगाल के जो प्रारंभिक साहित्य थे उसको दो श्रेणी में बांटा गया था। पहली श्रेणी संस्कृत महाकाव्य की और दूसरी श्रेणी नाथ साहित्य की। जो पहली श्रेणी थी वो उनका हम लोग जो पीरियड है ना कि कौन से पीरियड में बोली गई है वो हम लोग इजीली पता कर सकते हैं, क्योंकि जो उनकी रचनाएं थी उनकी बहुत सारी पांडुलिपियां में अभी भी मिली है, तो उनको देखकर मैं पता कर लिया कि कौन से पीरियड की है।
हम्म।
लेकिन जो दूसरी श्रेणी है उसे सब चीज़ मौखिक रूप से थी, ओरल फॉर्म में थी। अब ओरल फॉर्म को कैसे हम बताएंगे कि ये कौन से पीरियड की थी।
आ, बिल्कुल, तो जितनी प्रासंगिकता उस समय थी इन सभी कॉन्सेप्ट्स की उतनी ही आज भी है, क्योंकि अगर हम इतिहास के बारे में जानते हैं तभी अपने स्वर्णिम भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आज के सत्र में मुख्य शब्द कौन से हैं, और ये मुख्य शब्दों की जो स्लाइड है ये आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। सबसे पहला है क्षेत्र, भाषा, संस्कृति। और मैम कोई गृह कार्य आपकी तरफ से हमारे सभी दर्शकों को?
बिल्कुल, जो मैंने आज पढ़ाया उसी के बारे में है। पहला प्रश्न है, अनंत वर्मन कौन था?
हम्म।
जगन्नाथ का मंदिर कहाँ है? ब्रिटिश लोग किस क्षेत्र को राजपूताना कहते थे? मणिप्रवालम शैली में लिखी पुस्तक का नाम बताएं। कथक कौन थे और कथक शब्द किस शब्द से निकला है?
जी।
इसके अलावा लघु चित्र क्या है, इनके बारे में हमने सब बता दिया। इसी को मॉडिफाइड है।
और एक संशोधित गृह कार्य।
हाँ, बारहवीं शताब्दी में गंग वंश के प्रतापी राजा डैश ने पुरी में पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए एक मंदिर बनवाने का निश्चय किया। दूसरा सही या गलत, जगन्नाथ का मंदिर पंजाब में स्थित है, सही या गलत। ब्रिटिश लोग उस क्षेत्र को जहां आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है राजपूताना कहते थे। थर्ड, मणिप्रवालम शैली में लिखी पुस्तक का नाम बताएं।
लीला तिलकम या महोदयपुरम। चौथा, कथक शब्द किस शब्द से निकला है? कहानी, कथा या कविता। और पांचवा, छोटे आकार के चित्रों को क्या कहा जाता है? तो ये
जी हाँ, और इसी के साथ एक गृह कार्य प्रस्तुति प्रारूप है आप सभी के लिए। तो सबसे पहले आप लिखेंगे अपना नाम, फिर आप अपनी कक्षा लिखेंगे, कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए हमारा ये सत्र है। फिर आपके विद्यालय का नाम और विद्यालय का पता, the address and the name of your school, शिक्षक का नाम, शिक्षिका जो भी ये सत्र ले रही हैं, और सत्र की तिथि, यानी आज का अगर ये सत्र आपने देखा है तो आज की डेट आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। साथ ही जो टीचर, जो मेहमान हमारे साथ उपस्थित हैं, उनका भी नाम ज़रूर लिखिए। आपकी फ़ोटोग्राफ जो है, आपकी, आपका चित्र जो है वो पूरी तरह से ऐच्छिक है, वैकल्पिक है, पर यदि आप इसे लगाकर भेजते हैं ईमेल के ज़रिए तो हमें बहुत खुशी होगी। और ये आपको ईमेल करना है अपना पूरा homework D T H dot class seven at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। तो मंजू मैम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
इतना महत्वपूर्ण विषय इतनी आसानी से आपने हमारे समक्ष प्रस्तुत किया है, ये अपने आप में खास बात है। धन्यवाद।
धन्यवाद।
साथ ही हमारी साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर सावरी जी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, जिन्होंने ये सत्र साइन लैंग्वेज के माध्यम से आप सभी तक पहुँचाने की कोशिश की। और दर्शकों, समावेशी कक्षा के अपने इस सत्र को हमें यहीं पर समाप्त करना होगा। यहाँ पर सोशल साइंस का सत्र था जिसमें हम रीजनल कल्चर्स के बारे में पढ़ रहे थे। और इसी के साथ आपको बता दें कि दो बजे हम फिर से हाजिर होंगे। सोशल साइंस का एक और सत्र होगा कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों के लिए। तो यहाँ पर हमने जो विभिन्न राज्य हैं भारत के, उनकी क्षेत्रीय संस्कृतियाँ हैं, उनके बारे में समझा। और हमारे अगले सत्र में यानी दो बजे हम बात करेंगे क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में। तो आपने ये शब्द बहुत बार सुने होंगे, लेकिन क्या थे इसके पीछे के कारण, क्या थी ये पूरी मूवमेंट, कब हुई थी इसकी शुरुआत, तो विस्तृत जानकारी आपको मिलेगी दो से ढाई के हमारे सत्र में। तो बने रहिए ई विद्या चैनल्स के साथ, आप देखते रहिए हमारे तमाम कार्यक्रम। नमस्कार।